बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इससे पिछली वीडियो में बात की थी आपसे E D C one six C thirty nine E C M के बारे में। इसके अंदर जो यूज़ की गई है I C three zero five two zero है। Three zero five two zero I C का इस्तेमाल किया गया है और साथ में यूज़ में लाई गई है L nine eight five six driver I C. और आज का जो टॉपिक है कि 48 वोल्ट सेक्शन किस तरह से बनता है, क्या प्रॉब्लम आती है, क्यों 48 वोल्ट नहीं बनते हैं, L nine eight five six I C का स्कीमेटिक्स डायग्राम क्या है, कौन सी पिन इनपुट है, आउटपुट है, ग्राउंड है, इस पर डिस्कस करेंगे। तो आज जो है इस आईसी के बारे में, इंजेक्टर आईसी के बारे में, और ये एक मॉसफेट है V U K nine two three seven, ये जो यूज़ में लाया गया है वो 48 वोल्ट के लिए यूज़ में लाया गया है। पहले डिस्कस करेंगे हम L nine eight five six I C के बारे में, इसका पिनआउट्स क्या है ये दिखाते हैं। हमारी टीम ने ये पिनआउट्स बहुत मशक्क़तों से तैयार किए हैं, ख़ासतौर से अपने स्टूडेंट्स के लिए, ताकि वो आगे चल के काम करें तो उन्हें काफ़ी आसानी रहे। ये है 48 वोल्ट सेक्शन और इस सेक्शन के अंदर यूज़ में लाई गई है I C L nine eight five six. ये एक ड्राइवर आईसी है जो इंजेक्टर आईसी के साथ में कनेक्टेड रहती है, इंजेक्टर आईसी के साथ में कनेक्टेड रहती है। पिन नंबर इंजेक्टर आईसी की 21 से। इस आईसी की जो रिक्वायरमेंट्स रहती है, पिन नंबर 1 पे 5 वोल्ट सप्लाई आनी चाहिए और ये सप्लाई रिसीव होगी पावर आईसी से। पावर आईसी 5 वोल्ट बनाएगी और वो सप्लाई यहाँ पर आनी चाहिए। अगर ये 5 वोल्ट यहाँ पर नहीं आ रही है, बीच का ट्रैक कट गया है, ये आईसी काम नहीं करेगी और 48 वोल्ट नहीं बनेंगे। इसके साथ साथ इस आईसी को, इस इंजेक्टर आईसी के एक से एक सिग्नल चाहिए होता है पिन नंबर 2 पर, और इस पिन पर भी 5 वोल्ट ही रिसीव होते हैं। पिन नंबर 3 ग्राउंड है और पिन नंबर 4 जो है वो रीसेट का सिग्नल आता है सीपीयू से। अगर सीपीयू को सप्लाइयाँ रिसीव नहीं होती या सीपीयू में कोई प्रॉब्लम है तो उसकी वजह से ये रीसेट सिग्नल आउट नहीं होगा और इस आईसी तक नहीं आ पाएगा। रीसेट सिग्नल की ज़रूरत सिर्फ इस आईसी को ही नहीं होती, बल्कि ecm के अंदर और भी आईसी लगी होती हैं, जैसे सिस्टम आईसी है या ये ड्राइवर आईसी है, तो इन सबको रीसेट सिग्नल चाहिए होता है। और ये रीसेट सिग्नल एक ही प्लेस से आउट होता है, सीपीयू की एक ही पिन से आउट होता है, लेकिन डिस्ट्रीब्यूट अलग-अलग रहता है।
इस आईसी की आउटपुट पिन रहती है pin number five, pin number six और pin number seven. Pin number five से ही जो आउट होगा तो इसके अंदर जो मॉसफेट लगा हुआ है B U K nine two three seven इस पर आएगा। और यहाँ पर दो रेजिस्टेंस बड़ी अहम होती हैं, two six zero, two six zero, ये भी इसी पर आएंगे। ये रेजिस्टेंस में अगर प्रॉब्लम आ जाए तो 48 वोल्ट सेक्शन काम नहीं करेगा। ठीक है, इस तरह के डायग्राम्स हमारी टीम ने बड़ी मशक्क़तों से, मेहनतों से तैयार किए हैं। Not only इस ECM के, हमारे पास काफ़ी ECM के इस तरह के पिनआउट्स हैं और काफ़ी हद तक जो हमारे स्टूडेंट्स हमारे यहाँ क्लास ज्वाइन करते हैं तो उन सब के साथ में इस तरह के पिनआउट्स शेयर किए जाते हैं। उनको ये हम आईसी की डिटेल भी प्रोवाइड कराते हैं, इस तरह के डायग्राम भी प्रोवाइड कराते हैं ताकि वो अपना जब काम करें तो उन्हें ज़्यादा परेशानी का सामना ना करना पड़े, इनकी हेल्प से वो काफ़ी कुछ आगे बढ़ सकें। और जो हमारी एडमिशन लेते हैं उन बंदों को इस तरह के पिनआउट्स हम फ्री प्रोवाइड करते हैं, कोई भी इसका अलग से चार्ज नहीं लिया जाता है। इस तरह की आईसीयू की डिटेल्स हम उनको फ्री प्रोवाइड करते हैं, power ICU, injector ICU, system ICU, throttle ICU, इनकी डिटेल फ्री प्रोवाइड की जाती, कोई अलग से चार्ज नहीं लिया जाता। हमारे यहाँ की जो फीस है वो ओनली फोर डिजिट के अंदर है, फोर डिजिट के अंदर है। और साथ में हम पिनआउट्स देते हैं, तीस पैंतीस तीस ECM के लगभग पिनआउट्स देते हैं, इस तरह की बॉश के आईसीयू की डिटेल प्रोवाइड करते, डाटा फाइल प्रोवाइड करते। अगर ये सामान, ये मटेरियल्स आप कहीं किसी दूसरे इंस्टीट्यूट से परचेज करोगे या किसी बंदे से ख़रीदना चाहोगे, पहली बात तो ये जो सर्किट डायग्राम है, इस तरह के जो डिटेल्स है वो कहीं मिलेगी नहीं, पूरी इंडिया में श्योर कहीं नहीं मिलने वाली। इस तरह की डिटेल किसी बंदे पास पूरे इंडिया में नहीं मिलने वाली। हमारी टीम ने इसे महीनों की मशक्क़तों से तैयार किया, ये सिर्फ हम अपने स्टूडेंट को ही प्रोवाइड कराते। अगर इस तरह का ये सारा मटेरियल कहीं से आप ख़रीदते हैं तो कम से कम आपसे बीस हज़ार से कम पैसा नहीं लेगा, जो डाटा फाइल पे नोट्स और इस तरह की डिटेल दे। लेकिन हमारे यहाँ ये हमारे स्टूडेंट्स के लिए फ्री है और हमारी फ़ीस है ओनली फोर डिजिट के अंदर, वो भी थर्टी फाइव डेज़ तक लगातार क्लास चलता है, थर्टी फाइव डेज़ तक लगातार क्लास रहता है, टू आवर क्लास होती है। तो आइए इसका यूज़ कहाँ किया गया है इस ECM के बारे में उसको भी हम देख लेते हैं। तो आइए देखते हैं कि स्कीमेटिक्स डायग्राम का यूज़ किस तरह से किया जाएगा। ये रही आईसी हमारी, पिन नंबर जो वन है ये वाली पिन है, इस पिन पर फाइव वोल्ट की आवश्यकता होती है, ज़रूरत होती है। और ये सप्लाई यहाँ पर ये रही पावर आईसी, इस बोर्ड की पावर आईसी है। पावर आईसी यहाँ से फाइव वोल्ट आउट होते और ये कैपेसिटर उसको फ़िल्टर करते और ये फ़िल्टर होकर इस आईसी की पिन नंबर वन पर आते हैं, इसलिए यहाँ पर हर हाल में फाइव वोल्ट होना चाहिए। अगर 48 वोल्ट नहीं बन रहे हैं तो इस पर 5 वोल्ट ज़रूर चेक करें। पिन नंबर टू जो है, इस आईसी, ये रही इंजेक्टर आईसी, इंजेक्टर आईसी की पिन नंबर 21 से कनेक्टेड रहती है, 21 से कनेक्टेड रहती है पिन नंबर टू, और इस पिन पर भी 5 वोल्ट आप ज़रूर चेक करिएगा। पिन नंबर थ्री जो है, ये पिन होती है ग्राउंड, और पिन नंबर फोर जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट पिन है, यहाँ पर रीसेट सिग्नल आना चाहिए। ये रीसेट सिग्नल जो रिसीव होगा वो सीपीयू से रिसीव होगा। अगर सीपीयू प्रॉपर वर्क कर रहा है तभी यहाँ पर 4.7 वोल्ट रिसीव होंगे। अगर सीपीयू काम नहीं कर रहा है तो यहाँ पर 4.7 वोल्ट रिसीव नहीं होंगे। ये जो रीसेट सिग्नल होता है सीपीयू आउट करता है, सीपीयू आउट करता है और ECM के अंदर लगी डिफरेंट आईसीओ को इस सीपीयू से रीसेट सिग्नल जाता है। इसके बाद इसकी पिन नंबर फाइव, सिक्स, सेवन, ये तीनों पिन्स आउटपुट पिन्स होती हैं, तीनों पिन्स आउटपुट पिन होती हैं। पिन नंबर फाइव, और पिन नंबर फाइव से देखेंगे तो यहाँ से जो आउट होगी ड्राइव, तो वो इस ECM के अंदर आप बैक साइड में देखें, ये लगा होता है मॉसफेट V U K nine two three seven, ठीक है। किस जगह लगा है आप लोकेशन देख लीजिए, यू पी ट्वेंटी डायोड के नीचे, ठीक है। अगर इसमें ये ख़राब हो जाए मॉसफेट, 48 वोल्ट नहीं बनेंगे और इस मॉसफेट के सोर्स पर पिन नंबर फाइव से डायरेक्ट कनेक्शन रहता है। गेट पर हम आ जाएं तो इस आईसी की दो पिन्स हैं, पिन नंबर सिक्स और सेवन, इन दोनों पर एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है। आप इस रेजिस्टेंस को देख लीजिए, इसकी वैल्यू होगी 2610, यानी कि 260 ओम का होगा, ये 260 ओम का होगा। और यहाँ से आगे आउट होने के बाद आप देखेंगे दोनों का आउटपुट बाहर आके मिल जाता है इस होल पर, और यहाँ से फिर सीधे अभी जो आपने मॉसफेट देखा B U K nine two seven three उसके गेट पर पहुँच जाएगा। तो इस तरीके से ये फाइव वोल्ट, फोर्टी एट वोल्ट तैयार होते हैं। किसी ECM के अंदर अगर ये 48 वोल्ट तैयार ना हो, इस वाले ECM में E D C one seven C thirty nine में, E D C one six C thirty nine में, तो इन रजिस्टेंसों को, इन रजिस्टेंसों को ज़रूर चेक करिएगा। इस आईसी की पिन नंबर वन पर फाइव वोल्ट सप्लाई चेक करिएगा। इस इंजेक्टर आईसी की पिन नंबर 21 पर फाइव वोल्ट सप्लाई चेक करिएगा।
ठीक है। और इस मॉसफेट को बी यू के 9237 को देखिएगा कि कहीं ये शॉर्ट तो नहीं हो गया या ड्रेन और ड्रेन और सोर्स के बीच में दोनों साइड से कोई कनेक्टिविटी तो नहीं आ रही, ये बिल्कुल ओके होना चाहिए, ठीक है। तो इसे चेक करें, राइट। तो उम्मीद है कि आपको ये समझ में आ गया होगा। जो भाई चाहते हैं कि ECM को बहुत अच्छे तरीके से रिपेयर करना, पॉइंट टू पॉइंट रिपेयर करना, एक एक स्टेप उनका अच्छे से क्लियर हो, विद पिनॉट्स क्लियर हो, विद सप्लाई, सीपीयू के सिग्नल्स, इन तमाम बातें, तो आप ECM expert बरेली से संपर्क करें और हमारे यहाँ ऑनलाइन क्लास ज्वाइन कर सकते हैं बहुत ही रीज़नेबल फ़ीस पर, बहुत ही रीज़नेबल फ़ीस पर, और बहुत तो बेहतरीन डेटा आपको प्रोवाइड किया जाता है, पिनॉट्स प्रोवाइड किए जाते हैं। लेकिन ये सब है उन्हीं भाइयों के लिए जो बहुत अच्छे से मेहनत करना जानते हैं। कोई शॉर्टकट नहीं होता ECM में, कोई सोचे बस हमने ज्वाइन किया और हम आ गए, ऐसा कुछ नहीं है। मेहनत काफ़ी करनी होगी, अच्छी स्टडी करनी होगी, उसके बाद ही ECM को आप कर पाएंगे। इसके लिए काफ़ी अच्छी तैयारियां करनी पड़ेंगी। अच्छा आपके पास डाटा होना चाहिए, आपके पास स्कीमेटिक्स डायग्राम होनी चाहिए, आईसीयू की डिटेल्स होनी चाहिए। ये तब होगी तभी आप अच्छे से पकड़ सकेंगे। ECM का कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर होना चाहिए, बिल्कुल बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप समझने की कोशिश करिए ताकि आप अच्छे तरीके से ECM को कर सकें। जो भाई चाहते हैं एडमिशन लेना तो नेक्स्ट बैच जस्ट आने वाला है, उसमें अपनी सीट को बुक करा सकते हैं। आज का वीडियो बस यहीं तक, इंशाअल्लाह ताला जल्द किसी दूसरी वीडियो में फिर मुलाकात होगी। Thank you so much.